कृपिया दिहान पुरुवक सुनिए God, going, something, but, then, yours का प्रयोग इंट्रोगेटिव संटेंस मनाने में कैसे किया जाता है God का प्रयोग हम कैसे करते हैं जैसे Pencil है तुम्हारे पास God you pencil चाकू है तुम्हारे पास God you knife घडी है तुम्हारे पास God you watch Latter है तुम्हारे पास God you letter Stapler है तुम्हारे पास God you stapler अब going का प्रयोग कैसे करते हैं बाहर जा रहे हो Going out Gym जा रहे हो Going to gym बजार जा रहे हो Going to market Office जा रहे हो Going to office Shopping के लिए जा रहे हो Going for shopping अब something का प्रयोग कैसे करते हैं कुछ सोच रहे हो Thinking something कुछ कर रहे हो Doing something कुछ लिख रहे हो Writing something कुछ पढ़ रहे हो Reading something कुछ कर रहे हो Saying something But का प्रयोग कैसे करते हैं लेकिन क्यों But why लेकिन कौन But who लेकिन कैसे But how लेकिन कब But when लेकिन कहां But where देन का प्रयोग कैसे करते हैं फिर क्या Then what फिर कब Then when फिर कहां Then where फिर कौन Then who फिर कैसे Then how योर्स का प्रयोग कैसे करते हैं तुम्हारा नाम योर्स नेम तुम्हारा पता योर्स आड्रेस तुम्हारा मोबाईल नंबर योर्स कंटेक्ट नंबर तुम्हारा email address, yours email address, तुम्हारा व्योसा, yours business इस तरह से got going something but then yours का प्रियोग interrogative sentence बनाने में के जाता है Thanks